वीडियो लाइक ज़रूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज़ ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का studyforcivilservices में। ये क्लास है हमारी मॉडर्न इंडिया की और मॉडर्न इंडिया में जो टॉपिक हमारा चल रहा है वो है सामाजिक सुधार से जुड़ी प्रमुख संस्थाएँ और आंदोलन, जिसको हम देख रहे हैं। इससे पहले हम ऑलरेडी इसके दो तीन वीडियो शॉर्ट्स वीडियो बना चुके हैं। आज हम आगे बढ़ेंगे और आज हम बात करेंगे साथियों इसमें सेवा सदन के बारे में। देखिए, सेवा सदन बना है 1908 में और बनाने वाले व्यक्ति हैं बहराम जी एम मालाबारी। याद रखिएगा, बहराम जी एम मालाबारी इंपॉर्टेंट व्यक्ति हैं। किस फील्ड में काम कर रहे हैं ये? तो बाल विवाह का विरोध कर रहे हैं, विधवा के पुनर्विवाह की वकालत कर रहे हैं तथा सामाजिक रूप से शोषित महिलाओं के उत्थान को लेकर के ये काम कर रहे हैं। बेसिकली महिलाओं से जुड़े हुए सामाजिक कार्यों को आगे बढ़ा रहे हैं। अठारह सौ सतासी में स्थापित हुआ है इंडियन नेशनल सोशल कॉन्फ्रेंस बम्बई में। एम जी रानाडे तथा रघुनाथ राव इसके संस्थापक सदस्य हैं या संस्थापक हैं। उद्देश्य क्या है? अ, समाज सुधार है। क्या काम कर रहा है? तो देखिए, प्रार्थना समाज के अलावा वह पूना सार्वजनिक सभा, अहमदनगर शिक्षा समाज, इंडियन सोशल कॉन्फ्रेंस और बाल विवाह के खिलाफ लोगों को प्रेरित करने के लिए प्रतिज्ञा आंदोलन शुरू किया गया था इन्हीं लोगों के द्वारा। औद्योगिक सम्मेलन तथा, तथा विधवा पुनर्विवाह संघ से भी ये लोग निकटता से जुड़े हुए थे। ये लोग एम जी रानाडे और रघुनाथ राव। आगे बात करते हैं, आगे है देव समाज, लाहौर में बना था। शिव नारायण अग्निहोत्री इसको बनाने वाले व्यक्ति थे। इसके धार्मिक सिद्धांत ब्रह्म समाज से मिलते जुलते थे। एक ऐसी सामाजिक और आचार संहिता के निर्माण के ये लोग पक्षधर थे जिसमें रिश्वत, जुआ, शराब तथा मांसाहारी भोजन पर प्रतिबंध लगा हो, ऐसा इन लोगों का मानना था। अगला हमारे पास आंदोलन है अहमदिया आंदोलन। ठीक है, ये अठारह सौ नवासी में चला है और पंजाब के क्षेत्र में चलाने वाले व्यक्ति हैं मिर्जा गुलाम अहमद, ध्यान रखना। किस क्षेत्र में काम कर रहे हैं? तो ईसाई मिशनरियों के प्रहार से इस्लाम को बचाने का काम कर रहे हैं। हिंदू धर्म में पुनर्जागरण लाने का प्रयास, सार्वभौमिक धर्म में आस्था। मिर्जा गुलाम अहमद ने स्वयं को मसीहा की संज्ञा दी तथा भगवान कृष्ण के अवतार को, अ, इन्होंने स्वयं को भगवान कृष्ण का भी अवतार बताया। ठीक है, ध्यान रखना। अच्छा, बराहीन ए अहमदिया नाम की पुस्तक में इन्होंने अपने सिद्धांतों की व्याख्या की है। और जो लोग इनके फॉलोअर होते थे, बेसिकली मुसलमान ही ज़्यादातर इनके फॉलोअर थे, वो लोग कहलाए अहमदिया संप्रदाय। अब चूँकि ये है तो मुसलमान, लेकिन इनके जो, अ, इस आंदोलन को जो चलाने वाले व्यक्ति हैं वो अपने आप को कृष्ण का अवतार बता रहे हैं, ईसा मसीह का अवतार बता रहे हैं, पैगंबर भी बता रहे हैं। इस वजह से इनका मुसलमानों ने भी विरोध किया और हिंदुओं ने भी विरोध किया। और उसका परिणाम ये रहा कि, अ, जो लोग अहमदिया आंदोलन से जुड़े या जिन लोगों ने इसको अपनाया, उनका स्थिति कुछ ऐसी हो गई कि ना तो वो हिंदू ही रहे ना मुसलमान रहे। और आज भी जो अहमदिया संप्रदाय है उसे मुसलमान पूरी तरीके से स्वीकार नहीं करते हैं। हालाँकि हैं तो वो मुसलमान ही, बट उनको मस्जिदों में प्रवेश नहीं दिया जाता है, बहुत सारा भेदभाव उनके साथ होता है। उसका रीज़न यही है, ये मिर्ज़ा गुलाम अहमद और इनकी बातें।
आगे बढ़ते हैं, आगे है मद्रास हिंदू एसोसिएशन, मद्रास में चला है ये। वीरेशलिंगम पंतलू इसके संस्थापक सदस्य हैं। सामाजिक शुद्धता का आंदोलन है, विधवाओं के शोषण तथा देवदासी प्रथा का ये लोग विरोध कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, अगली संस्था है हमारे पास रामकृष्ण मिशन, बहुत ही महत्वपूर्ण। रामकृष्ण मिशन के जो संस्थापक हैं वो हैं स्वामी विवेकानंद, जिनका मूल नाम है नरेंद्र नाथ दत्त। अठारह सत्तानवे में इन्होंने रामकृष्ण मिशन की स्थापना करी है। रामकृष्ण मिशन इसका नाम क्यों रखा? क्योंकि इनके जो गुरु हैं वो है रामकृष्ण परमहंस और उन्हीं के नाम पर ये नाम रखा गया है रामकृष्ण मिशन। काम क्या करता है बेसिकली ये? तो प्राचीन भारतीय धार्मिक ग्रंथों तथा वैदिक मान्यताओं के आधार पर हिंदू धर्म का पुनरुत्थान, जाति प्रथा, सामाजिक उत्पीड़न तथा हिंदू समाज में व्याप्त अंधविश्वास का ये लोग विरोध करते हैं तथा महिलाओं की स्थिति तथा शिक्षा में सुधार के लिए ये लोग अग्रसर हैं। अच्छा, जो स्वामी विवेकानंद है वो इसलिए भी फेमस हैं क्योंकि स्वामी जी ने, स्वामी विवेकानंद ने अठारह सौ तिरानवे में जो शिकागो में विश्व धर्म सम्मेलन हुआ था उसमें भी भागीदारी करी थी और वहाँ से जो है ये काफ़ी फेमस होकर के लौटे और अमेरिकी लोग जो है इनको कहते थे योद्धा संन्यासी। तो फिर काफ़ी महत्वपूर्ण है ये स्वामी जी। और ध्यान रखना अठारह सौ तिरानवे का विश्व धर्म सम्मेलन जिसमें इन्होंने भाग लिया और अठारह सौ सत्तानवे में रामकृष्ण मिशन की स्थापना। आगे बढ़ते हैं, आगे है धर्म भारत धर्म महामंडल, ये वाराणसी में चला है। संस्थापक कौन है इसके? संस्थापक है मदन मोहन मालवीय, दीनदयाल शर्मा तथा गोपाल कृष्ण गोखले। ये क्या कर रहे हैं? तो रूढ़िवादी हिंदू, रूढ़िवादी हिंदूवादी संगठन है, सनातन का, सनातन धर्म का समर्थन करते हैं तथा आर्य समाज के सिद्धांतों का विरोध करते हैं, क्योंकि आर्य समाज जो है हिंदू धर्म में सुधार की बात करता है, ये लोग ऐसा नहीं चाहते हैं। ठीक है, एक और देख लेते हैं, वो है सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी, कई बार एग्जाम में आ चुका है, 1905 में बना है ये, 1905 में। संस्थापक है गोपाल कृष्ण गोखले। काम किस क्षेत्र में कर रहा है? तो दलितों की सुधार, दलितों की दशा सुधारने का प्रयास ये लोग करते थे और अकाल से जो लोग पीड़ित हैं उनकी सहायता करने के भी प्रयास ये लोग किया करते थे। तो ये हुआ साथियों आज का छोटा सा वीडियो, मिलता है अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।